Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ teams. तो मैं आप लोगों के लिए आ गया भाई मैच कवर करने, जो कि खेला जाएगा नेशन लीग फुटबॉल का क्रोएशिया वर्सेस पोर्टुगल के बीच 4 घंटे 13 मिनट बाद। पिछले मैच में मैंने आपको बहुत सारी इस मैच के बारे में बातें बताई थी इस team के बारे में, और वो सारी सही भी निकली। मैं सारी आगे जाके एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले बताना चाहूँगा इस मैच की आपको फाइनल team कहाँ पोस्ट होगी। इस मैच की फाइनल team पोस्ट करूँगा अपने इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. Actually क्या है ना, क्योंकि जो लोग मतलब काफ़ी जो जॉब्स करते हैं तो वो नाइट मैच खेलते हैं, तो उनके लिए मैं नाइट मैच कवर करता हूँ, क्योंकि यार आप लोग भी खेल सको, क्योंकि मॉर्निंग में कई लोग भी एसएस भी नहीं भेज पाते स्क्रीनशॉट्स। तो यही मेरा ग्रुप है, यहाँ पे आप टेंशन मतलब यहाँ team पोस्ट हो जाती है 10-15 मिनट पहले नाइट मैच की। तो चलते हैं आगे। अब बात करूँ क्रोएशिया वर्सेस POR के मैच की। पिछले मैच में POR बुरी तरीके से हारी थी, मतलब सिर्फ एक प्लेयर था जो इनको बचा रहा था, वो था रोनाल्डो। वो भी बेचारा कितना क्या कर लेता, उसने भी एक भी गोल नहीं किया, क्योंकि यार अगर पूरी team स्ट्रांग नहीं होगी तो बेचारा रोनाल्डो अकेला क्या कर लेगा, सीधी बात है। तो अगर मैं बात करूँ गोलकीपर की, तो यहाँ पे जो आज मैं प्लेयर लेने वाला हूँ जिसका नाम है रूई पैट्रिकियो। रूई पैट्रिकियो पिछले मैच में चला था फ्रांस के आगे। पूछो क्यों? क्योंकि गाइस फ्रांस team स्ट्रॉन्ग है, तो फ्रांस team ने बहुत कोशिश की थी गोल करते हैं गोल करते हैं और करके जीते भी, लेकिन 6 गोल इस बंदे ने रोके। इसको भी मैं दाद देता हूँ कि भाई ये भी बंदा है, अपनी team को अगर ये ना होता और अगर बाई चांस इसकी जगह कोई घटिया गोलकीपर खड़ा कर दिया तो कम से कम आप 4 गोल और देखते फ्रांस के। ये तो बंदा गोलकीपर इनका अच्छा था जो बचा गया team को थोड़ा बहुत। बात करूँ डिफेंडर की, तो यहाँ से लूँगा एक और टॉप का प्लेयर जिसका नाम है आर गुरेरो। पिछले मैच में गुरेरो के सामने, सॉरी फ्रांस team के आगे इस बंदे ने एक शॉट ऑन टारगेट मारा। सिर्फ एक शॉट ऑन टारगेट के कारण इसको ड्रीम team में, मतलब जो GL जीता होगा जो भी एक मेंबर, तो उसको मतलब जो भी वो बंदा इसकी team में होगा ही होगा, ये बंदा उसकी team में होगा ही, क्योंकि गुरेरो को जो DT का मैच होता है ना, इसका मतलब होता है कि ड्रीम team में होना। और आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा एक और प्लेयर जिसका नाम है R Dias. R Dias is not a good player, मतलब गुड तो नहीं है लेकिन बुरा भी नहीं है, एवरेज प्लेयर है। अब इसमें देखो मैं इस प्लेयर की गलती तो नहीं बोलूँगा। अब पूरी team देखो पूरी मेहनत कर रही है, अगर एक आधा प्लेयर मिस हो गलत हो भी गया तो ऐसे कोई टेंशन नहीं होती। आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा एक और प्लेयर जिसका नाम है जे कैंसेलो। जे कैंसेलो 15 नवंबर के मैच में 37 पॉइंट देके गया without goal and without assist के। वैसे देखा जाए ना ये team स्ट्रॉन्ग है, मैं बुरा नहीं बोलूँगा, POR वैसे स्ट्रॉन्ग है। पिछले मैच में मुझे पता था इसने हारना है, क्योंकि फ्रांस इससे 4 मैच जीती हुई थी और ये सिर्फ 2, तो इसके सामने मतलब 60% चांसेस थे जीतने के, और आज 80% चांस इस team के जीतने के है। तो बात करूँ मिडफील्डर की, तो अब आता है क्रोएशिया की बारी। तो क्रोएशिया team का एल मॉड्रिक जो कि एक टॉप का मिडफील्डर है, ठीक है। देखो सारे क्रेडिट मेरे खर्च हो गए एक प्लेयर पे, मॉड्रिक पे। अच्छा ना होता तो मैं क्यों लेता, मैं अपने क्रेडिट क्यों खर्चता। तो मॉड्रिक I think आज का मैच ना भी खेले, अगर नहीं खेला तो क्रेडिट बहुत अच्छे हमारे मेंटेन हो जाएंगे। और अगर ये खेलता है तो मैं तो इसको पक्का रखूँगा, क्योंकि इसको स्किप करने का मतलब है अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना, अपना लॉस खुद करवाना। क्योंकि मॉड्रिक अगर 20-25 पॉइंट भी दे गया ना और हमारी team में ना हुआ, हमारी बैंड बज जाएगी team की, तभी मैं मॉड्रिक को ट्राई कर रहा हूँ। और आगे से बात करूँ बी फर्नांडिस की, बी फर्नांडिस यार ये तो बहुत गुड प्लेयर है। पिछले मैच में इसने गोल तो नहीं किया, बंदे ने कोशिश बहुत की थी यार। मैंने मैट लाइव देखा था मतलब इस फ़ोन पे, तो then भाइयों क्या हुआ, शॉट ऑन टारगेट भी मारा था प्लेयर ने, तो बल भी मिस हो गया था बिल्कुल। इनका भी गोलकीपर अच्छा था और इसने चांस क्रिएट भी किए थे बहुत सारे। और आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा एक और प्लेयर जिसका नाम है मार्सेलो ब्रोजोविक। पिछले मैच में जो 9 सितंबर को हुआ था उस मैच के हिसाब से ये पॉइंट बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि पहले पॉइंट सिस्टम कुछ और था, अब कुछ और है। तो I think आज मार्सेलो ब्रोजोविक चल सकता है। आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा एक और प्लेयर क्रोएशिया का जिसका नाम है मैटियो। मुझे समझ नहीं आती, क्रोएशिया का अभी मैंने 1 से 2 हफ्ते पहले मैच कवर किया और इन्होंने स्टेटस ही उड़ा दिया है, मतलब इन्होंने स्टेटस उड़ा दिया। जब भी ये लीग का नाम चेंज करते हैं ना, अब रख दिया इंटरनेशनल फ्रेंडली, तो ये स्टेटस उड़ा देते हैं। ये बहुत गलत चीज़ लगती है, लेकिन हमारे पास स्टेटस है तो प्रॉब्लम नहीं होती। अगर हमारे पास स्टेटस ना हो ना तो team बनना मुश्किल हो जाए दोस्तों। बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, तो यहाँ से लूँगा सी रोनाल्डो को, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इसके नाम कितने वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज हैं और बंदा ज़बरदस्त है। रोनाल्डो को तो यार सैल्यूट है भाई, पता ही है आपको। जे फेलिक्स की बात करूँ, जे फेलिक्स या फिर पी नेटो में से कोई एक खेलेगा। मैं चाहता हूँ नेटो को खिलवाओ, क्योंकि फेलिक्स को मैंने देख लिया है, ये अपनी team के लिए लकी नहीं है। मतलब जब भी फेलिक्स खेलता है ना, इनको बहुत इस बंदे के ऊपर पूरा दबाव होता है। पी नेटो ऐसा है वो मदद भी करता है, तो नेटो को लेना चाहिए अगर खेला तो, लेकिन अभी फेलिक्स रख लो। बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा Ronaldo and vice captain B Fernandes. B Fernandes actual में मिडफील्डर है ज़रूर, लेकिन गोल करने का सारा पूरी team पे जो एक होता है ना भरोसा, वो है बी फर्नांडिस पे और रोनाल्डो पे। दोनों बढ़िया असिस्टर हैं और दोनों के दोनों बहुत बढ़िया गोलर भी हैं भाइयों। मिलता हूँ अगली वीडियो में, अभी के लिए बाय।